मुझा कर दूर्ट कर दूर्ट के साथ अब तक आप लोगों ने अब तक के वीडियो में बैसिक चीज आप सिक रहे हैं अभी सिर्फ बेसिक लेगे इसका एडवांस पार्ट है यह बेसिक करने के बाद क्योंकि आपको बेसिक चीज नहीं आती रहेगी तो प्रॉल्म हो जाती ना हम एडवांस में आपको लेके चलन इसका सब्लिमेंटरी क्या होता है यह सब चीज आपको आएगे आप तक के वीडियो में नौका गुड़ा देखा था नौका गुड़ा करते हैं तो आता है अब आते देखेंगे हम 11 का गुड़ा करें तो प्रॉस्या आएगा नमर एक कि यह मने लिया है 87 इंटू कि लेवल यहां यहां पर सिर्फ डो डिजिट्स है कितने हैं वन टू तनियम देखें कितना नियम आशाम है अभी तो हम लिकर बताएंगे आप लिकर करेंगे तुरू में लेकिन जैसे जैसे आपके कंफर्म होता जाएगा जैसे जैसे आप इसक जैसे आगे जाते जाएंगे प्रेटिस करते जाएंगे आपको यह त्रिक इतनी अच्छी लगेगी कि आप पलक छपते ही इसके अंसर को बता सकते हैं बड़े से बड़े और आपको कॉंप्टिशनल एक्जाम में बराबर मिलते रहते हैं ठीक उनकी वरी कितनी वान मार्थ आप कितना देना होता है है पाउइकन यह 1 जwalk करते हैं इसे में खा जाते हैं नतीज का है आपको प्रस्ट आदे रहते हैं फिर भी आप उसको अर्टम नहीं कर पाते हैं शुड़ क्याते हैं और जो प्रस्ट शुड़ क्याते हैं नतीजा क्या हो तब लोग जानते होंगे मैं नहीं बताऊंगा ओके चलिए आपको 87 में 11 का मृटिप्लाइब करना है अब इधर कोई होने दो कोई होने दो कि फिर होने दोख होने दो हमें選्म एंबॉन depends को को है यह है तो आप पर 27 डिम एव ऐध मैं एस जित है मिए अगुटि है इसके defence निसे प्रस्टीom कि यहां है इसलिक है कि बासमाई कर लेकत कर रहे हैं बाद में आप औरल करना होगा आप क्या करेंगे एक लिए रखते हैं आप अलग शुक्त है जितने अंकुंग जोड़िए देखिए कैसे लोड़ेंगे कि यह दो अधिल कितना एगा सेवन फिर यह दो साथ आठ पंद्रा अगर दोल पर आया है तहां पर आप एक बाद करी करेंगे ठीक ना फास लेना है साथ आठ पंद्र पास हाँ से एक फिर देखिए आठ और जीरो मीज आठ एक करिया किये है इन नौ आपका यह होगे नौ सो सब्सक्राव है ठीक है अच्छा आप जड़ा हम देखते हैं दूसरा एक ताजी इसको 45 इंटू 11 क्या करेंगे 45 इंटू 11 क्या करेंगे 45 इंटू 11 परने करें जीरो जीनौ अगला अगरा शव्क्राइब क्या है डोड़ों टिच्छ पोल जोटते जाई है अब यहां प्रेव जोड़ी बाइब करी जीरो फाइवफफ्ट लोगे फॉर नाइन फिर फॉर एंजीरो फॉर नाटी फाइव आगे अब यह पोच्छे होंगे तो यह पच्छे है क्योंकि यहां आप कर चकते हैं यह भाले नहीं लगाएंगे लेकिन आगे हम जाएंगे और स्कॉर होगा क्यूब होगा क्यू रूट होगा वहां पर जाएगी बढ़ा लेगे तो आपको ऐसा करने में जो आप टेडिशनल वे है परंबर का तरीका है उसे करने में आप टाइम को बरबाद करेंगे चली देखिए हम आगे उपढ़ते हैं कि आप देखिए मैंने यहां कर दिया आप क्या करते हैं आप तो यारत अदाब कर दिये एक सब्सक्राइब करता हैं नहीं अब यहां पर करिए 45 अब यहां जीरो जीरो फाइब में फाइब हुआ सेथान अब फिर एब हर एक चोट इसको लेकर यहां तक पांचार 9 घिल अब इसको इसको का फांचान को यह आप इसको यह यह 3 एक यह फैन देखिए यह देखिए चार जार नद्टत पर चाहां है आगे देखेंगे थोड़ना बड़ा लेते हैं यहाँ चार करते हैं आप क्या करेंगे 45 कितने जीरो चार है न तीन दीजिए लेकर अब कही बार क्या करेंगे चार चार डिजिए जोड़नेंगे देखो जीरो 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 फाइब यहाँ से यहाँ था कितना होगा फाइब फिर आगे जलो चार यहाँ से जीरो जीरो फाइब फोर कितना हुआ ना इस चार ना ठीक है फिर यहां से लिए फिर यहां से फिर यहां से फोर लास्ट पर छोड़ी जिए आपके इतना हो गई तैस जाए तरह तरह उन्चार जाए नौसम तरशान के बातने माई ना अच्छा चारिए हम आगे एक और आपके निए आपके जाए गारी जीरो कितना है जितने हैं उससे एक कप माने 1234 1234 अब इसको करेंगे देखें कि 134 जीरो पांच तो यहां से यह भी नौ फिर पांच माने यहां तक यह भी नौ फिर यहां से यहां से यहां से यहां से लुगा अच्छा अब आगे हम देखते है कि अगर हम कि इधर का पढ़ादित भोड़ा सा यह देखिए 12341234 into कितना करें दो करें दो करें देखो इलेवल कैसे करोंगे 12340 00 कि इतने बिजिंस एड़ गए दो दो गना जीरो चार माने चार चार तीन साथ तीन दो पांच दो एक ती एक जीरो एक यहां सुरू जाएगा प्राप एक इसको यहां पर 11 आप क्या करें एक अब अब एक यथा आप लिक कर रहे हैं बात में ओल्ट करेंगे टाइब गारें जीरो 1-2-3-4-5-0-0-0-9 जीरो फ्रते इन 0-0 वन तू थी पो डबली रोढ़िये गली रोड़ दे द डवल इधर ड़़विए अब कितने कि इतने दिजिज़ दोडने तीन दिए यहां पर हो गया यह पूरा करें साथ हो गया यह जो गया यह यह हो गया यह गया यह कि यह गया औरो यह टोगे इस प्रकार से नौ के किसी भी जिट्स को आप आसानी से एड़ कर सकते हैं ठीक है मजी की बाद तो कब होगी अगर मैं बता दूँ भाही काम करो अब 242 में 22 का गुड़ा करो अब यह जो 22 है है तो 11 के कटेगरी कर आप कचे कर देखो 242 इंटू इसको कचके 2 इंटू 11 22 को 21 अब पाले आप उसका कर लेजिए कितना होगा फोर एक फोर अब आपका हो गया है पूरेट फोर इंटू 11 पाले नेमा जाए जो आपको चीका था क्या तरेगे एक जीरू इधर एक जीरू इधर दो दम जोड़ी है यहां पच्छार आठ चार बारह एक तेरह यहां चार पाल इतना आएगा आपका है ठीक है तो इस प्रकार के आप इसको करते चाहिए अच्छा आगे आगे हम देखें तू कि तो आपका यह हो गया है कि 45 गुड़ी सताहत्तर कि अब प्रताहत्तर नहीं है काम को कैसे करो जांदे हो पुछो 77 को लिख सकते 7 इंटी रेवन आगे अब सीवन का मेंटिप्लाई यहां करो साथ पच्छे परतिस साथ सब अठाइस अठाइस तीन तीस गुड़ी कितना बचाहिए यारा बचना पहला दियम जाओ यहाँ जीरो यहाँ जीरो दो जंगलो पांच छर चार तीन यहां करोंगे इस प्रकार से आप 11 के अंग को कितने अब यह अगर 11 का पाड़े में आने वाले कोई विश्ण के अगर इसको आप कर सकते हैं कितना ही नहीं अगर आपको 11 का वर्गमूर कर दो मैं आप बढ़ी आसाने से 121 कर देते हैं जबत कि इसके पीछे मैजिक क्या है लोचिक क्या है वहिडिक नियम क्या क्या का आप अचहां क्यों का 11 लेकिन यह आपकी परमपरागत विदी है पुरानी विदी है टिटिस्नल वे है आप अपडेटेट विदी में देखिए इसको अपया पर देखते हैं से 1 1 1 ऐसा 1 1 1 1 ऐसा 1 1 1 one ऐसा 1 1 1 1 मैंने आपर łucbor शाइं पाल लिए है आप शार में पकत मअच जाने की इसका अधिया देखो अगा तो पैसे हैं आप पर लेखिए one फिर देखिये two तू ना बढ़िए जितने डिजित होंगा वह से बढ़ते जाए वन अब तू तक गए अब वहां पीशे जाए वन तू वर अलमाया दो डिजित है आपने वन लेखा फिर टू लेखा थी मतले किये कि दो ही तर दो तक पूँच गए आप फिर तू से नीचे जाए वन टू वर लोगे अबन्रक प्रीश कम हो ये निच्छ जाए ए टी तू बढ अ कि इसका चार बन टू ठी पूर आज अधे आधका मोई ए पी तू वह यांदिकी पांच है वन टूटो थी फोर थाए आधक मूई ए फोर तई तू उन इस रखाज्ये आप किसी भी शरी प्याधा 211 का स्क्वायर करना हो कितना टाइंड लेंगे तो अगर आपको मैंने यहां पर मैंजिकली बता दिया कि मैंजिक भाइदे को यह है मैंने किया 11111 इसका स्क्वायर करना है गारंटी से करता हूँ आपका कल्कुलेटर कितना भी तेज़ हो एक याद दो मिलत पर 60 सेकंड को पर जाना ही जाता है ठीक और आप बिना कल्कुलेटर के बिना मुल्टिपलाइड कितना तीजित है 1 2 3 4 5 6 इसका उत्तर क्या होगा 1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 1 यह देखें हैं अगर उसको मेधर नहीं मालूम है देखें हैं अब आप सिक किसी ने और पूछा क्याते पूछा देखें कि काई दहाई सब्सक्राइड हजार हजार दसजार लाख तस लाए यह सका स्कॉयर करो मौलब भाई की यह उसको पता नहीं है अब टेडिस्नल वीवारे नहीं है वो पुरानी रीत नहीं अपना रहे हैं आप तो बैसको जांकर हो रहे हैं जांकर हो तो थी मैं सिभने वालों को है सवाल में क्या रखा गया है तो आप करना किजिए क्यों काउंट कर लिए मन में कितने है वन टू ट्री फोर फाइफ सिक्स सेवन आगे फिर नीचे आई है सिक्स फाइफ फोर ट्री टू वर देखें वन टू ट्री फोर फाइफ सिक्स सेवन आगे खटी नीचे सिक्स फाइफ फोर ट्री टू वर यह अंसर होगा अरे उसको आशन लगा भाई एक मसीन है कि आदमी मसीन है कि इसान उसको आशिर होगा ने और उसको लगेगा कि जरूर कोई ने कोई जादू जानता है जबकि बैया मेरे प्यारे बच्चों मैस में जादू कुछ भी नहीं है हर जगा एक ट्रिक है हर जगा एक नियम है आप जो पहाड़ा पढ़ते हैं जो गिंती गिंते हैं हैं जोड़ी बच्छी पर सान होते हैं सब्सक्राइब कर अधार और इसको अगड़िक बताजí होती हैएte बढ़ा पहाड़ा अब यह से मत अभी लिखना सोच सोच के अंगली पे गिने गिने करके वेचारा लिखता है और आप बता देगे वाइब जी रो पर लिख लो 123456789 उपर बढ़ो हमारा जबेल है वो एक साइस है साइस की उत्फत्ती वेधों से हुई है तो किबाद हम बैदिक चीज़ों नमद अपना करके पासात परबभ़ाओं की चकर इपकरकर अपना वक्त बरबात कर देए है और दिमाग भी बरबात कर देए थी तिक है न हम दो pand Adventure करते हैंए इस दिन पैदा हुए हो उस दिन से मरने तक कितना टाइम है फिक्स टाइम है घटेगा पड़ेगा नहीं अब उसी टाइम को चाहिए आप अनावस्षक चीजों मरबाद कीजिए चाहिए अच्छी चीज़ें सीख करके टाइम का सदुब्यों करके समय बचाएए पैसा चला जाएका कोई बात नहीं फिर आएगा घर तूर जाएका फिर बनेगा इन्यूप यो टाइम चला गयाए न वो फिर दूबारा आने वाला नहीं है इतने टाइम बचाना है तो बैदिक मैज चीखो ने टाइम के बचेगा जिन्दकी आसान बन जाएगी लोगों में लोग प्रियता बढ़ जाएगी और आप हर जगा सम्मान के पात्त होंगे ठीक है आप इस तिक को लपीद के जिए अगले ट्रिक के साथ फिर हम आपके पास एक नई ट्रिक लेकर गाएगे और आपको फिर नई ट्रिक नई जादू बताएगे तब तब आप इसको और वीडि लोगों जानते जो आपको अपने लगते हैं आपको लगता किनका विकास होना चाहिए इसको तेज होना चाहिए आप ये ट्रिक आप इधी ये वीडियो उनको शेयर जरूर करना क्योंकि अगर सेख जाएगे न आपको बहुत ही आश्रवाद देंगे आप से फुस रहेंग करेंगे आपकी सुबकामना के लिए भगवाण से प्राक्ना करेंगे ओके चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में इस एक साथ में वीडियो हिंस्वाद पुका है थैंक्यू बेरी मच्च